IPL 2024 के सात मैच कंप्लीट हो चुके हैं और इन सात मैचेस के अंदर हमारी प्रिडिक्शन 100% पास रही है। जिस मैच में आप लोग को जहां से मैच दिया वहीं से हमारी टीम पास हो गई। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे मैच नंबर एट के बारे में, जो कि राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में शाम को साढ़े सात बजे मुंबई इंडियन वर्सेस सनराइजर हैदराबाद के बीच खेला जाएगा। दोनों ही टीमें अपना पहला पहला मैच हार कर आ रही है। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे हर प्लेयर के बारे में, पिच रिपोर्ट क्या रहेगी, कितना स्कोर बन सकता है, किस टीम के जीतने के चांसेस ज्यादा है, साथ में वो कौन से प्लेयर होंगे जो आज आप लोगों को फैंटेसी टीम में जरूर पिक करने हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक नजर डालते हैं दोनों ही टीमों की प्रोबली प्लेइंग इलेवन के बारे में। हैदराबाद की बात करें तो मयंक के साथ में अभिषेक शर्मा ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे। बाद में अभिषेक की जगह पर as a impact player T Natarajan खेलते हुए नजर आ सकते हैं। Rahul Tripathi, Aiden Markram, Heinrich Klaasen, Abdul Samad, Shahbaz Ahmed, Marco Jansen या फिर ट्रेविस हेड में से किसी एक को chance मिलेगा। पैट कमिंस, भुवनेश्वर कुमार और मयंक मार्कंडे। मुंबई की बात करें तो ईशान किशन के साथ रोहित शर्मा ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे। उसके बाद Naman as a impact player बाद में आकाश खेल सकते हैं। D Brevis, Tilak Varma, Tim David, Hardik Pandya, Mohammad Nabi या फिर रोमेश शेफर्ड में से किसी एक को chance मिलेगा। कॉटजी, पीयूष चावला और जसप्रीत बुमराह। दोनों ही टीमों के हेड टू हेड की बात करें तो 21 मैचेस के अंदर से मुंबई ने जीते हैं 12 मैचेस और हैदराबाद ने जीते हैं 9 मैचेस। मुंबई ने लीड ले रखी है चार एक से लास्ट के पांच मैचेस के अंदर। जहां पर ये मैच खेला जा रहा है आज राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में, यहां पर टोटल एट मैचेस खेले हैं दोनों ही टीमों ने आमने सामने, जिसमें से मुंबई ने चार मैचेस जीते तो हैदराबाद ने भी चार मैचेस जीते हैं। लेकिन हैदराबाद ने चारों के चारों मैचेस चेस करते हुए जीते हैं और मुंबई ने दो मैच चेस करते हुए जीते और दो मैच डिफेंड करते हुए जीते हैं। वहीं बात करते हैं हैदराबाद ने इस ग्राउंड पर टोटल 51 मैचेस खेले हैं, जिनमें से 30 मैचेस में उन्हें जीत मिली, 20 मैचेस में उन्हें हार देखने को मिली है, एक मैच उनका टाई रहा था। मुंबई के रिकॉर्ड की बात करें इस ग्राउंड पर तो उन्होंने 12 मैचेस खेले हैं, एट मैचेस में उन्हें जीत देखने को मिली और फोर मैचेस में उन्हें हार देखने को मिली है। पिच रिपोर्ट की बात करें तो ये जो ग्राउंड है फ्लैट सरफेस है, यहाँ की जो पिच है वो स्पिनर्स के लिए थोड़ी ज्यादा मदद है। जो भी टीम टॉस जीतेगी बाद में बैटिंग करने का फैसला करेगी। यहाँ पे जो IPL 2023 के मैचेस खेले गए थे उनका जो एवरेज था वो था 174, यानी लगभग हर मैच के अंदर यहाँ पे 170-180 के आसपास रन बन रहे थे। अब दोस्तों बात करते हैं ओएसजी के बारे में। ओएसजी एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप लोग प्रिडिक्शन करके ढेर सारा बोनस जीत सकते हो, ढेर सारा कैश प्राइस जीत सकते हो। अभी उनके जो आईपीएल में इवेंट्स चल रहे हैं उसमें वो एक नहीं भाई 20 फोन गिफ्ट कर रहे हैं। वर्ल्ड कप जो हुआ था उसमें उन्होंने पांच आईफोन दिए थे और इस आईपीएल के अंदर वो 20 फोन गिफ्ट कर रहे हैं। तो जाइए इनका ओपन ग्रुप ज्वाइन करिए जहां पर आप लोग को प्रेडिक्शन करनी है। अगर आपकी प्रेडिक्शन सही होती है तो आपको एक्स्ट्रा बोनस दिया जाएगा और साथ में ही फोन्स दिए जाएंगे। तो फटाफट जाओ ज्वाइन कर लो। अब दोस्तों बात करते हैं दोनों ही टीमों के की प्लेयर्स के बारे में। मयंक अग्रवाल की बात करें तो हेड टू हेड में 17 मैचेस खेले हैं, जिनमें इन्होंने 433 रन स्कोर किया है, 27.1 का इनका एवरेज है। इस ग्राउंड पर उन्होंने 12 मैचेस खेले हैं जिसमें 20.8 का एवरेज है। राहुल त्रिपाठी की बात करें तो दो ही मैचेस खेले हैं, 112 रन स्कोर किया है, 112 का इनका एवरेज है। हेनरिच क्लासन की बात करें तो विकेट कीपर है, लास्ट मैच में जबरदस्त नॉक खेली थी, ऑलमोस्ट मैच को जिता दिया था। कहीं ना कहीं जो एक खराब शॉट था लास्ट ओवर के अंदर, उस वजह से टीम को हार का मुंह देखना पड़ा। हेड टू हेड की बात करें तो तीन मैचेस में मात्र 18 का एवरेज है इनका, कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन इस ग्राउंड पर 50.8 का इनका एवरेज है। फाइव मैचेस के अंदर 254 रन उन्होंने स्कोर किया है। एडन मकरम की बात करें तो हेड टू हेड में 29.8 का एवरेज है और इस ग्राउंड पर 21 का एवरेज है। पैट कमिंस ने 9 मैचेस खेले हैं, 12 विकेट लिए थे। भुवनेश्वर कुमार ने हेड टू हेड में 18 मैचेस में 21 विकेट लिए हैं और इस ग्राउंड पर 42 विकेट मिले हैं 43 मैचेस के अंदर। मयंक मार्कंडे की बात करें तो 6 मैच के अंदर 10 विकेट मिले हैं उन्हें। बाकी अदर प्लेयर्स के स्टैट्स एवरेज है। अब दोस्तों बात करते हैं मुंबई के की प्लेयर्स के बारे में। रोहित शर्मा की बात करें तो इस ग्राउंड पर 36.2 का एवरेज है और हेड टू हेड में 22.7 का एवरेज है। ईशान किशन का 31 का एवरेज है हेड टू हेड में और इस ग्राउंड पर 21.8 का एवरेज है। टिम डेविड की बात करें तो हेड टू हेड में दो ही मैचेस खेले हैं और दो मैचेस के अंदर 62 का एवरेज है। हार्दिक पांड्या का 13 मैचेस के अंदर 15.8 का एवरेज है हेड टू हेड में, यानी कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं देते हैं। लेकिन इस ग्राउंड पर बात करें तो वो तो और ही ज्यादा बेकार है, मात्र 11.4 का एवरेज है। मतलब हार्दिक पांड्या हैदराबाद के सामने इस ग्राउंड पर और हेड टू हेड में दोनों जगह पर फ्लॉप रहते हैं। वहीं दोस्तों बात करते हैं पीयूष चावला की, तो हेड टू हेड में 17 मैचेस के अंदर 12 विकेट मिली है और इस ग्राउंड पर 14 मैचेस के अंदर 14 विकेट मिली है। जसप्रीत बुमराह की बात करें तो हेड टू हेड में 13 मैचेस में 16 विकेट मिली है और इस ग्राउंड पर 7 मैचेस के अंदर 8 विकेट मिली है। यानी मुंबई के प्लेयर्स के स्टैट्स थोड़े से मुझे बिलो एवरेज लग रहे हैं कंपेयर करें हैदराबाद के प्लेयर्स के बारे में। अब बात करते हैं आज के हमारे फैंटेसी टिप के ऊपर। अगर आप लोग आज फैंटेसी में टीम बना रहे हो तो ये पॉइंट्स आप लोग के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आज के मैच के अंदर बॉलर्स आप लोग को ज्यादा पॉइंट देंगे और जो मिडल के बैट्समैन होंगे उनको आपको ज्यादा से ज्यादा पिक करना है, वो आप लोग के लिए सेफ चॉइस है। एक्स फैक्टर जो रहेंगे वो आज के स्पिनर्स रहेंगे। मुंबई की तरफ से रोहित शर्मा, जसप्रीत बुमराह, तिलक वर्मा और पीयूष चावला आप लोग के लिए मस्त पिक है। वहीं हैदराबाद की तरफ से राहुल, मकरम, हेनरिच क्लासन और मयंक मार्कंडे, ये आप लोग के लिए मस्त पिक है। इन प्लेयर्स को आपको ड्रॉप नहीं करना है। वहीं बात करते हैं आज की हमारी डेमो टीम के बारे में। विकेट कीपर में हेनरिच क्लासन के साथ में गया हूं, वो आप लोग के लिए सबसे सेफ चॉइस है। हालांकि ईशान किशन भी ऊपर आ रहे हैं लेकिन उनके स्टैट्स इतने ज्यादा अच्छे नहीं है। बैटर्स की बात करें तो रोहित शर्मा, मयंक अग्रवाल, तिलक वर्मा, राहुल त्रिपाठी। ऑलराउंडर्स में हार्दिक पांड्या और एडन मकरम। यहाँ पे आप हार्दिक पांड्या को ड्रॉप करके किसी अदर बैट्समैन को ट्राई कर सकते हो या किसी बॉलर को ट्राई कर सकते हो या फिर किसी ऑलराउंडर को ट्राई कर सकते हो, वो आपके ऊपर है।
वही बात करते हैं बॉलिंग डिपार्टमेंट में, तो जसप्रीत बुमराह जो कि आप लोग के लिए सबसे सेफ चॉइस है, भुवनेश्वर कुमार, पीयूष चावला और मयंक मार्कंडे। तो आज के लिए ये हमारी डेमो टीम थी। अब बात करते हैं आज की हमारी मैच प्रेडिक्शन की। तो आंकड़ों के बेसिस पे देखा जाए तो मुझे तो लग रहा है कि भाई हैदराबाद इस मैच को जीत सकती है। हैदराबाद के जीतने के चांसेस 52% है और मुंबई के जीतने के चांसेस 48% है। बाकी आपको क्या लगता है आज कौन सी टीम जीतेगी, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा और अपने दोस्तों को शेयर करना मत भूलिएगा। और ये बात जरूर याद रखना कि आईपीएल में हमारी एक्यूरेसी अभी 100% चल रही है।